नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
सुनील शेट्टी सोशल मीडिया पर होने वाली ट्रोलिंग से काफी नाराज है। सुनील का कहना है कि वो कभी-कभी किसी विषय पर बात करने से डरते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ट्रोलर्स उन्हें उस बात के लिए ट्रोल करेंगे। सुनील ने कहा कि उन्हें उस वक्त बहुत दुख होता है जब उनकी बेटी आथिया शेट्टी को ऑनलाइन एब्यूज किया जाता है। कोई भी रैंडम आदमी सोशल मीडिया पर आकर अनाप-शनाप चीजें बोलकर निकल जाता है। सुनील के मुताबिक आज के समय में किसी बात को कई तरीके से एडिट करके दिखाया जाता है, आगे चलकर इन्हीं बातों पर कंट्रोवर्सी हो जाती है। सुनील शेट्टी ने एक इंटरव्यू में कहा कि कभी-कभी हमें डिप्लोमेटिक होने के लिए मजबूर किया जाता है क्योंकि हमसे वो सारी चीजें पूछी जाती है जिसका हमसे कोई मतलब ही नहीं होता है। मुझसे सवाल जवाब भी वो करता है जिसे मैं फेसबुक और ट्विटर पर जानता तक नहीं हूँ। वो शख्स मुझे, मेरे परिवार को और साथ ही मेरी बेटी तक को गाली देता है। इस सारी बातों से मुझे काफी दुख पहुंचता है। सुनील शेट्टी की बात इसलिए वाजिब लगती है क्योंकि ऐसा देखा जाता है कि उनके दामाद के एल राहुल जब भी खराब खेलते हैं तो फैंस या यूं कहे तो ट्रोलर सीधे आथिया को टारगेट करने लगते हैं। उन्हें पनौती से लेकर और जाने क्या-क्या कहा जाता है। अगर आथिया स्टेडियम में मैच देखने पहुंचती है तो वहां भी ट्रोलर्स उन्हें गलत तरीके से ट्रोल करने लगते हैं। सुनील शेट्टी ने आगे कहा, आज सोशल मीडिया पर प्राइवेसी नाम की चीज नहीं रही है। एक बात को पंद्रह अलग-अलग तरीके से दिखाया जाता है, अलग-अलग एंगल से पेश किया जाता है। सोशल मीडिया ने हमारे जीवन को पूरी तरह बर्बाद कर दिया है। अब तो मुझे यहाँ बात तक करने में डर लगता है। सुनील शेट्टी ने कहा कि वो इन ट्रोलर से डरने वाले नहीं हैं। उन्होंने आगे लिखा, मैं एक शेट्टी का लड़का हूँ, मैं कभी चुप नहीं बैठता। आज वो कहते हैं कि मैंने उन्हें सबक सिखाने के लिए अपनी ताकत का प्रयोग किया, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि उन्होंने मुझे कितना परेशान और हर्ट किया है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।